तो अजमेर के चोहान साशकों में आज हम पढ़ेंगे विग्रे राज चतुर्थ जिने कहा जाता है वी सल्देव तो इनका समय है 1158 से 1163 इस्वी का तो इनके बारे में जो है वह बहुत बाते हैं जो आपको याद रखनी जरूरी होगी क्योंकि एक्जाम में आपके आगे जो आपका एक्जाम होगा तो वहाँ यहां से कुश्चन जो है वो 100% आएगा ठीक है यहां से कुश्चन तो 100% आएगा क्योंकि एक्जामिनर का फेवरेट है यह टॉपिक विग्रे राज चतुर्थ चोहान वंस का सबसे सकती शाली शाशक कहा जाता है क्यों कहा जाता है क्यों की ये सबसे पहले शाशक थे जिन्होंने दिल्ली पर अधिकार किया तौमरों को हरा कर इससे पहले दिल्ली पर अधिकार जो है वो चोहान साशकों नहीं किया था तो सबसे पहले शाशक हैं जिन्होंने दिल्ली पर अधिकार किया इसी वज़े से चोहानों का स्वर्णिम काल स पाल दक्ष का सुण काल जो है वह है विग्रे राज चतुर्त के शाषन काल को कहा जाता है। चलिए अब हम पढ़ते हैं चोहान वंस का सबसे सकतिशाली शाषक विग्रे राज चतुर्त हैं। कवी और विद्वान ये भी कहा जाता है क्योंकि मैंने आपको बताया कि इन्होंने कई नाटक लिके थे और विद्वानों के तो ये आश्रे दाता कहे जाते हैं। क्योंकि इन्होंने योद्दाओं, वीरों को तो ये आश्रे देते थे, इसके अलावा विद्वानों को भी आश्रे देते थे। चोहानों का स्वर्णिम काल, सपाल दक्ष का स्वर्ण काल ये हमें मिलता है दिल्ली के शिवालिक सिलालेक में, तो दिल्ली का सिवालिक जो शिलालेक है उसमें चोहानों का स्वर्णिम काल कहा जाता है विग्रे राज चतुर्ट के शाशन काल को, इन्होंने गजनी के शाशक खुश्रू साह को हराया था, दिल्ली के तॉम्रों को हराया था और दिल्ली पर अधिकार करने वाला सबसे पहला चोहां सासक विग्रे राज चतुर्थ हैं, तो इनका जो उपनाम है वो भी याद रखिएगा, एक्जाम में विग्रे राज चतुर्थ ना होकर केवल विसल दे भी आ सकता है, विग्रे राज चतुर्थ ने विसलपूर कस्वा बसाया, विसलपूर जील जो है वह है टॉंक में बनवाई थी, अब ये वाला पहराग्राफ जो है वो मोस्ट इंपोर्टेंट है, विग्रे राज ने अजमीर में सरस्वती कंठा भरन संस्कृत पाट साला क निर्मान करवाया, जिस पर संस्कृत भासा में हरिकेली नाटक लिखा था, इस पाट साला के कुल्पती जो थे वो थे पदम नाप, ठीक है, अब ये एक्जाम में आपके पूछा जा सकता है, जो कि आपको कहीं नहीं मिलेगा, कि संस्कृत पाट साला का जो निर्मान करवा था विग्रे राज चतुर्थ ने, तो उस पाट साला के कुल्पती कौन थे, ठीक है, तो याद रखिएगा, कौन थे, पदम नाप थे, ग्यारा सो निन्यानवे में गुलाम वन्स की कुतुबुदीन एवक ने इस पाट साला को तुडवा दिया, और तुडवा के इसकी जो की ढ़ाई दिन में बन कर तयार हुआ था, जिसे बनवाया कुतुबुदीन एवक ने संस्कृत पाट साला को तुडवा कर, और इसे अबुवक्र की देख रेक में बनवाया था, ठीक है, यहीं पर ढ़ाई दिन का पंजाब शा पीर का उर्स या जिसे मेला कहते हैं, तो यह जो उपादी है, वो विग्रे राज की मृत्यू के बाद यह उपादी निरर्तक हो जाएगी, ऐसा उन्होंने इसलिए कहा था, क्योंकि इस उपादी को धारन करने की शमता किसी में नहीं है, इसलिए विग्रे राज की मृत्यू के बाद यह उपादी निरर्तक हो गई किल्हौन का क्या कहना है कि विग्रे राज उन विद्वानों में से था जो काली दास भवभूती की होट कर सकता था यानि काली दास की तरह और भवभूती की तरह बहुत ही अधिक विद्वान कवी नाटक कार वह विग्रे राज थी इसी लिए उनकी तुलना काली दास और पाल दक्ष का सुण योग कहा जाता है हरिकेली नाटक अब इसके बारे में हम देखते हैं कि हरिकेली नाटक में क्या है किरात्विजधारी भगवान शिव और अरजुन के बीच इसमें युद्ध का वर्डन किया गया है ठीक है तो थोड़ा सा याद रखना है इसको कि हरिके देव रासो ग्रंत लिखा था जो कि विसल देव और परमाराजा भोज की पुत्री राजमत्ती का इसमें वर्णन किया गया है। और विसल देव का और ललित विग्रे राज में विग्रे राज और देशल देवी का वर्णन है। दल पंगोल यानी विस्व विजेता तो साकंवरी के चोहानों में सबसे प्रसिद्ध शाषक जो है वो प्रतवीरा चोहान रहे थे जो की मात्र 11 वर्ष की आयू में ही शाषक बन जाते हैं। इनके जन्म 1166 में हुआ, अनहिल पाटन गुजरात में और मृत्यू होती है 1192 अजमेर में। याद रखना है इनके जन्म का भी, मृत्यू का भी और इनके शाषन का समय भी। प्रतवीरा चोहान के पिता का नाम सौमेश्वर था और इनकी माता का नाम था करपूरी देवी, ठीक है, और ये करपूरी देवी जो है वो दिल्ली के अनंगपालतौमर की पुत्री थी। तो विग्रे राज फोर्त के समय ही दिल्ली के सुल्तानों से जो है वह संपर्क हुआ था चोहानों का तो दिल्ली के अनंग पाल तॉमर की पुत्री जो है वो करपूरी देवी थी जिनका विभा सौमेस्वर से होता है और इनसे संतान उत्पन होती है प्रत्वी राज चोहान प्रत्वी राज चोहान का विवाह जो है वह किस से होता है संयोगता से होता है और ये राजा जैचन की पुत्री थी जो की कन्योज के शाशक थे तो दिखिए थोड़ी सी इनके बारे में स्टोरी है संयोगता के बारे में कि संयोगता और प्रत्वी राज चोहान जो है वो राजशुय यग्य जो है वह किया था और जिसमें सभी महराजाओं को बुलाया था बाहर से लेकिन प्रत्वी राजचोहान को नहीं बुलाया था यहां तक कि इन्होंने प्रत्वी राजचोहान को अपमानित करने के लिए क्या किया कि द्वारपाल के रूप में उनकी ही मूर प्रत्वीराज चोहान को नहीं देखा, तब उसने क्या किया, कि जो बाहर जाकर द्वारपाल देखा, जहां पर देखा कि प्रत्वीराज चोहान की मूर्ती ही उनको नजर आ गई, तो उसी को माला पहना दी, फिर भी उस समय प्रत्वीराज चोहान वहां पहुंच चुके थे और वो सनयोगिता को लेकर वो वहाँ से भाग जाते हैं ठीक है लेकर चले जाते हैं तो इसी वज़े से राजा जैचन और प्रत्वी राज के बीच में जो है वो दुस्मनी बढ़ जाती है ठीक है तो ये थोड़ी सी स्टोडी थी एक्जाम में स्टोडी तो नहीं पूछी ज नाना का नाम था आनंदपाल चोहान तो इंपोर्टेंट है प्रत्वीराज चोहान के बारे में हर पॉइंट इनके दर्वारी विद्वान जो थे वो कौन थे चंदवर्दाई थे जिनको विश्वरूप जो है वह भी कहते हैं ठीके और जयानक भड थे वागीश्वर थे जयानक भड वागीश्वर विद्यापति गोड आसाधर जनार्थन ठीके इस तरीके से आप लोग बार बार इनको बोलिएगा जिससे आपको ये याद हो जाए 1178 में चचेरे भाई नागार जुन का ये दमन करते हैं और 1182 में महोबा का युद्ध होता है ठीक है ये महोबा का युद्ध जिसमें ये भंडानकों का क्या करते हैं दमन करते हैं और वास्तमें सबसे पहली विजय जो है प्रत्वीरा चोहान की महोबा के युद्ध में ही म मर्दी देव और उनके सैनापती आला और उदल तो इनका प्रत्वी राज चोहान के साथ जो है युद्ध होता है जिसमें प्रत्वी राज चोहान जो है वह है विजयी रहते हैं और आला और उदल जो है वो लड़ते हुए वीर गती को प्राप्त हो जाते हैं तो इसे युद और प्रत्वी राज थर्ड के बीच में होता है। तो यहां संदी होती है चालुक के भीम सैकिंड के सैनापती और प्रत्वी राज तृत्तिय की तरफ से जगदेव के बीच में। उस् hut поддерж के जैनापते हैं जिसे इसने क्या किया कि तवर हिंद भटिंड पर कभजा कर लिया था। इस वजय से तराइन का जो है वह पहला भुत होता है। और इसमें पृत्वी राज जो है वह विजई रहते हैं। तो देखिया जो दूसरा वुद्ध है तराइन का वह क्यों हो उसकी वजय जो है कि प्रत्वी राज चोहां निश्चिंध हो जाते हैं जब मुहमद गौरी वहां से चला जाता है और उसकी सेना उसका पीछा नहीं करती है इस वजय से तराइन का दूसरा युद्ध होता है तो 1192 में तराइन का दूसरा युद्ध होता है इसे निरनायक लेकर आता है लेकिन प्रत्वी राज चोहां को इस बारे में कोई भी खबर नहीं थी कि गौरी जो है वो किस मंसा से आ रहा है वह तुबारा से युद्ध करने के लिए आ रहा है तो बहुत ही चालाकी से सबसे पहले तो वो संधी के लिए किवाम उल्मुल्क को प्रत्वी राज के पास भेझता है और धोके से क्या उसकी हत्या कर देता है ठीक है और जिस वजए से मुझम्मद गौरी जो है वो विजैी हो जाता है इस युद्ध के बाद क्या होता है कि भारत में मुस्लिम सामरी जी की नीव जो है वह है पढ़ जाती है तो अब यहाँ पर जो है अधिकार मुसल्मानों का हो जाता है, दिल्ली सल्तनत के जो शाशक हैं वो यहां पर देखने लग जाते हैं, तो प्रत्वी राज का जो भाई है, हरी राज, प्रत्वी राज के जो बेटे गोविंद राज को क्या करता है, यहां से भगा देता है, तो गोविंद राज का जो ह रड थमबोर कुतुबुदीन एबग की अनुमती से, ठीक है, क्योंकि कुतुबुदीन एबग जो था, वो यहां के शास्कों को तभी रहने की मंजूरी देता है, वो कहता है कि पराबर जो है, दिल्ली के सुल्तानों को टैक्स देंगे, तभी यहां पर रह सकते हैं, तो यहा देता है और खुद गद्धी पर बैठ जाता है, और 1194 में ही रड थमबोर के चोहान वंस की नीव रखता है गोविंद राज, प्रतवी राज चोहान थर्ड के समय मुहमद गौरी के साथ जो है, वो है मोयनुदीन चिस्ती जो है, वो भारत आये थे, एक्जाम में कई बार यह चीज पूछी गई है, तो मोयनुदीन चिस्ती के बारे में जो बात है, वो यहां से संबंदित है, इसलिए मैंने यहां पर लिखती है, अब नोट में देखिए, मैंने यह लिखा है, कि इतिहासकार जो है, वो अपने-पने मत देते हैं, वैसे तो मृत्ति जो है, वो 1192 में प्रत्वी राज चोहान की हो जाती है, ठीके, जिसके प्रमान मिलते हैं, चंदवर्दाई का जो प्रत्वी राज रासो है, जिसे की जलहर ने पूरा किया था, यह क्या लिखते हैं, कि प्रत्वी राज को मुहमद गौरी जो है, वो गजनी ले जाता है, पकड़ के और महां पर अंधा करवा देता है, चूकि प्रत्वी राज जो है, वो सब्द भेदी बान चलाते थे, तो चंदवर्दाई द्वारा उनको संकेत दिया जाता है, मुहमद गौरी को मारने के लिए, और मुहमद गौरी को वो अपने सब्द भेदी बान से मार भी देते हैं, लेक आजकार जो है, वो अपने-पने मत देते हैं, तो हमें तो इनको पढ़ना होता है, तो जो सब्द भेदी बान चला रहे थे, तो संकेत दिया जाता है, चंदवर्दाई ज्वारा, और उनके जो शब्द हैं, वो कहे जाते हैं, वो क्या है, कि चार बास, 24 गज, अंगुल अस विरारासों में लिखित है, 1194 इस्वी में चंदावर का युद्ध होता है, मोहमद गौरी और कनोज के शाशक आनन्दपाल के बीच में, 1206 इस्वी में मोहमद गौरी की मृत्यू जो है, वह खोकरो जाती द्वारा होती है, और कुतुब उद्दीन एवक जो है, वो सत्ता स तो ये लाइन जो है, वह मैंने क्यों लिखी है, ताकि इस चीज के प्रमान जो है, वो मिलते हैं कि 1206 इस्वी में मोहमद गौरी की मृत्यू होती है, तो हमने जो अभी देखा था, चंदवर्दाई ने क्या शब्द कहे थे, ठीक है, मोहमद गौरी की मृत्यू जो है, वो जो टॉपिक है, वो कंप्लीट होता है, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, थेंक यू,